दोस्तों बात करें तो जो IBM है ना, उन्होंने 2nm का Processor बना लिया। जी हाँ, यानी कि अभी हम बात कर रहे थे 5nm की, 4nm, 3nm देखना बाकी था, लेकिन 2nm के जो Processor का जो प्रीव्यू है वो हमें ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। और क्या पता आने वाले समय में हमारे mobile phone, tablets, computer, laptop सबकी जो दुनिया वो काफी ज्यादा बदल ले। लेकिन इसके बाद एक सवाल आता है कि इस तरीके से हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, 2nm के बाद क्या होगा, ज्यादा 1nm हो जाएगा, 1nm के बाद क्या होगा, इसके आगे कहानी जानने की कोशिश करेंगे। वैसे आप लोगों में से काफी सारे लोग होंगे सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर ये nm क्या होता है। यार nm का मतलब होता है Nanometer, लेकिन अब इसका जो यूज है वो क्या होता है, फिर बोलोगे मैंने बताया नहीं। यार मैंने बताया है, nm का जो मतलब होता है यहाँ पे Nanometer, और ये जो डिस्टेंस होता है यानी कि एक Processor के अंदर आपको मल्टीपल ट्रांजिस्टर्स देखने को मिलते हैं और इन्हीं ट्रांजिस्टर के अंदर जो प्रोसेसिंग होती है वो की जाती है। अब एक पर्टिकुलर Processor के अंदर आपको करोड़ या बिलियंस के अंदर आपको ट्रांजिस्टर्स देखने को मिलते हैं और इन्हीं दो ट्रांजिस्टर के बीच के डिस्टेंस को कहा जाता है nm, यानी कि Nanometer के अंदर इस डिस्टेंस को कैलकुलेट किया जाता है, क्योंकि जो Processor होता है वो सिंपली आपके नाखून होता है ना उंगली का, उससे भी छोटा होते रह रहे हैं आज के समय में। लेकिन इसका बेनिफिट क्या है, nm जितना ज़्यादा छोटा होगा वहां पे क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना उनको जो डिस्टेंस होता है वो कम ट्रेवल करना पड़ेगा, इसके बदले में हीट कम निकलेगी, उसको ऑपरेट करने में जो एनर्जी होती है वो कम लगेगी। कुल मिला के बात ये कम एनर्जी पे ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस निकल जाएगी, है ना, काफ़ी कमाल की बात। बाय द वे अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक भी कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, इन्फॉर्मेटिव कंटेंट काफ़ी ज़्यादा आता है यहाँ पे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे आगे चल के कि nm का मतलब हम लोग समझ गए और ट्रांजिस्टर में इसकी प्रोसेसिंग वगैरह हो रही है, तो आखिर इसका कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। वेल, जितना बड़ा अगर हम डिफरेंस लेते हैं, यानी कोई अगर 5nm से अगर हम 2nm पे जा रहे हैं तो परफॉर्मेंस में देखा तो एक बूस्ट भी आ जाता है, और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको कम पावर लगानी पड़ती है, यानी कि उतनी ही एनर्जी जितनी आप पहले लगा रहे हैं तो उसमें आप ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस ले सकते हैं। कुछ केसेस में 300% तक का भी बूस्ट आपको देखने को मिलता है। जी हाँ, और यहाँ पे IBM ने देखा तो इससे पहले 7nm को भी 2015 के अंदर शोकेस किया था और 2017 में 5nm को भी शोकेस किया था और अब 2nm को भी, और लग रहा है कि इसी तरीके से आने वाले कुछ समय में आपको 2nm के Processor भी देखने को मिलेंगे। लेकिन एक बात बता सकता हूँ आपको, पिछले 10 साल में nm या Processor technology में जितना इंप्रूवमेंट हुआ ना उतना आने वाले 10 साल में नहीं होने वाला। अरे मेरा मतलब कहने का ये है कि 2010 से लेके 2020 तक ये nm की जो लड़ाई थी वो काफी ज्यादा चलती रही। लेकिन अब क्या होगा, 2020 से 2030 की रेंज के अंदर यहाँ पे क्या होगा कि आपको nm पे कम लड़ाई देखने को मिलेगी, लेकिन इसके बाद आपको ऑप्टिमाइजेशन की लड़ाई देखने को मिलेगी। सिंपल सी लैंग्वेज में समझाता हूँ, यहाँ पे क्या होने वाला है कि एग्जैक्टली आपको जो nm होता है वो कॉन्स्टेंट देखने को मिलेगा, लेकिन उसके अंदर परफॉर्मेंस के अंदर दूसरे टाइप के ऑप्टिमाइजेशन हो गए। पिछले कुछ लंबे समय से अगर हम intel को देखें तो intel काफी लंबे समय से 14 nm को बना रही थी, लेकिन 14 nm में उसे इंप्रोवाइज कर रही थी।
हर साल Qualcomm क्या करती है, एक साल वो चिप निकालती है और अगले साल उसका एक इंप्रूव्ड वर्जन निकालते हैं। तो देखा है तो जो nm की जो लड़ाई है वो अब धीरे धीरे कम होते हुए देखने को मिलेगी, लेकिन जो Processor में जो ऑप्टिमाइजेशन की लड़ाई है अब वो थोड़ी सी ज़्यादा होने वाली आने वाले 10 साल के अंदर। क्योंकि देखा जाए तो एक चीज़ होती है, एक लेवल होता है, वो डेड एंड होता है, वो धीरे धीरे जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो Processor बनाती है वो धीरे धीरे हिट कर चुकी है। इसके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि 5nm 7nm के लिए पूरी fabrication बड़ी बड़ी मशीन्स लगानी पड़ती हैं और उन मशीन्स को खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। यानी कि जब भी आपको Processor की fabrication करनी है, चाहे वो 10 nm का हो, 7 nm का हो, सबके लिए अलग अलग मशीन, और दुनिया में बहुत ही लिमिटेड कंपनीज और बहुत ही ऐसी लिमिटेड मशीन है जो ये काम करती है। दुनिया में बात करें वर्ल्ड लीडर Processor fabrication में tsmc है, जो काफ़ी सारी fabrication जो होती है Processor की वो करता है। और देखा जाए तो आज के समय उसे fabrication Process करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, उसका एक रीज़न चिप शॉर्टेज भी है, लेकिन हाँ जो चिप बनाने का वाला जो खर्चा होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि 2nm IBM ने अभी बना ली तो अगले साल से आपको मोबाइल फोन्स में या कंप्यूटर किसी भी डिवाइस के अंदर देखने को मिल गया, नहीं, आने वाले समय इसमें और रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगा और उसके बाद जब इसकी fabrication की जो Process है वो पूरी तरीके से तैयार हो जाएगी तभी चीज़ देखने को मिलेगी। और जो fabrication बनाने वाली कंपनीज है ना, ये बिलियंस ऑफ डॉलर इन्वेस्ट करती है तब जाके चीज़ आती है। खैर 2nm तो बना लिया, हो सकता है इसके बाद 1nm देखने को मिल जाए, लेकिन 1nm के बाद क्या कहानी होगी यार। देखा तो 1nm या उसके बाद हम देखें तो एक लिमिट होती है Processor बनाने की, वो हिट कर जाएंगे, उसके बाद की जो कहानी वो काफ़ी ज़्यादा अलग हो सकती है। मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ Quantum computing की, यानी कि Quantum वर्ड आपने मार्वल की फिल्मों में देखा होगा, एंड गेम में इसका यूज करके टाइम ट्रेवल किया गया था। यार फिल्मों की दुनिया से हटते हैं, रियल वर्ल्ड में जो Quantum computing, जो Quantum फिजिक्स होती है, ये बेसिकली फोटोन, इलेक्ट्रॉन और जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं उनकी स्टडी होती है। और देखा तो इन्हीं सब एटॉमिक पार्टिकल्स का यूज करके यहाँ पे कंप्यूटर्स के अंदर प्रोसेसिंग वगैरह की जा रही है। एक सिंपल सा एग्जाम्पल बताता हूँ, Quantum कंप्यूटर के अंदर क्यूबिट्स यूज की जाती है। नॉर्मली क्या रहता है, जो बिट्स होती है आपके कंप्यूटर के अंदर वो 0 और 1 के फॉर्म में होती है। अभी भी जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आपको मार्केट में देखने को मिलते हैं वो बाइनरी ही सपोर्ट करते हैं 0 और 1 को, लेकिन क्यूबिट्स के अंदर 0 1 भी होता है और ऐसे भी क्यूबिट्स होती है जो कि एक साथ दोनों वैल्यू को अचीव कर सकती है। तो देखा तो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है और Quantum technology ऐसी जिस पे आज के समय में भी काम चल रहा है और गूगल भी इस पे काम कर रही है, IBM भी इस पे काम कर रही है, दुनिया की काफ़ी सारी कंपनीज काम कर रही है, क्योंकि उन्हें मालूम है ये अगला बड़ा ब्रेक थ्रू होगा। इवन गूगल ने एक्सपेरिमेंटल पर्पस के लिए अपना एक खुद का एक छोटा सा Quantum Processor भी डेवलप किया था, जिसकी परफॉर्मेंस अगर हम बात करें तो वो इतनी ज़्यादा है कि अभी के समय में जो सुपर कंप्यूटर आपको देखने को मिलता है उससे 158 मिलियन टाइम्स पावरफुल हो जाता है। और देखा जाए तो जो गूगल का Quantum कंप्यूटर एक मिनट में जो टास्क कर सकता है उसी टास्क को करने में 10,000 साल लगेंगे आज के पावरफुल सुपर कंप्यूटर को जो IBM के पास है। तो जी हाँ, वो इतनी ज़्यादा पावरफुल चीज़ है, लेकिन अभी भी वो फीजिबल नहीं है और अभी भी देखा जाए वो इन्फेंसी स्टेज में, यानी कि उसका एक बचपन चल रहा है। Quantum computing आपको आने वाले 10 साल, 20 साल, 30 साल बाद आपको देखने को मिलेगी, इतनी जल्दी आपको देखने को नहीं मिलने वाली। लेकिन जब आएगी तो उसका भी जो ज़माना होगा वो काफ़ी ज़्यादा अलग होगा।
और फिलहाल के समय में बात की जाए Quantum कंप्यूटर की, तो Quantum कंप्यूटर, Quantum Processor अभी उसी स्टेज में जो आज से 50 साल पहले कंप्यूटर थे, यानी कि आज से 50-60 साल पहले जो कंप्यूटर्स थे वो कमरे के बराबर होते थे, बड़े से ऑफिस के अंदर रखा जाता था, बिल्डिंग का पूरा पोर्शन लेते थे, अलग से उसको सप्लाई देनी पड़ती थी एनर्जी की, बहुत सारी चीज़ें होती थी, बहुत सारा कॉम्प्लिकेशन होता था। लेकिन फिर धीरे धीरे कीमतें कम हुई, साइज छोटा हुआ, लोगों की अब तो जेब के अंदर आपको कंप्यूटर देखने को मिलता है। सेम ऐसी कहानी आपको देखने को मिलेगी आने वाले समय में Quantum कंप्यूटर के साथ। अभी इसमें बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है, लेकिन हाँ डेफिनेटली nm के बाद हम जो बात कर रहे हैं वो हम बात कर रहे हैं Quantum कंप्यूटिंग वगैरह की, तो जी हाँ ये चीज़ें हो सकती हैं। इवन इसके साथ एक और बात यह कि nm के बाद आपको ग्राफीन बेस्ड या फिर अलग-अलग चीज़ों का इंप्लीमेंटेशन देखने को मिल सकता है, जिसका यूज़ करके यहाँ पे बेनिफिट ये रहेगा कि nm जो रहता है वो आपको इतना ज़्यादा रिड्यूस नहीं होगा, लेकिन मटेरियल चेंज करने से यहाँ पे जो परफॉर्मेंस होकर जो डिफरेंस होता है वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाए। तो हाँ इस टाइप की चीज़ हो सकती है, क्योंकि अभी देखा जाए तो मेजोरिटी Processor में जर्मेनियम और सिलिकॉन का यूज़ होता है, और अगर इसका कोई अच्छा ऑल्टरनेटिव ग्राफीन या किसी और फॉर्मेट में अगर हमें मिल जाता है तो वहाँ भी जो कहानी वो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को अच्छी मिल सकती है। तो जी हाँ इस तरीके की कहानी चल रही है। 2nm का भी Processor डेवलप हुआ है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, करंटली 7nm के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा एक डिफरेंस क्रिएट कर देता है, पावर कम लेता है। लेकिन बात है कि आने वाला जो future है ना वो इससे भी ज़्यादा ब्राइट होने वाला है, और उस future को देखने के लिए हमें बहुत लंबा इंतजार करना पड़ेगा, कम से कम 15-20 साल तो मिनिमम, तभी आपको एक अच्छी चीज़ें देखने को मिलेंगी। लेकिन फिलहाल के लिए अभी आपको जो चीज़ देखने को मिलने वाली है ना वो नॉर्मल Processors ही होंगे। अभी हम 5nm को बात कर रहे हैं, 5nm वाले Processor सस्ते होंगे, फिर 4nm, 3nm, 2nm पे जाएंगे। हो सकता है कि 2030 तक हम 1nm या 2nm के Processor mobile phone, laptops, computers वगैरह में धीरे धीरे देखने लगे, लेकिन असली मजा है ना उसके बाद ही आपको देखने को मिलेगा। अभी जो कहानी है वो आपको ऑप्टिमाइजेशन के खेल के ऊपर काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। तो दोस्तों एक सारी कहानी खत्म होती है यहाँ पे Processor की। यहाँ पे 2nm के IBM के Processor के बारे में बात करी, future क्या होने वाला है उसके बारे में भी बात करी, और Quantum कंप्यूटिंग जो कि काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है और इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स है कि साइंटिस्ट को अभी भी उसके बारे में ढंग से नहीं पता, उसके बारे में भी थोड़ी बहुत आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करिए, बिल्कुल ईजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करने की कोशिश करिए। अगर वीडियो अगर आप लोगों को अभी भी पसंद आ रहा हो, कुछ भी बने हुए अभी तक देख रहे हो, सब्सक्राइब करो यार। मैं देख रहा हूँ आप में से काफी सारे लोग वीडियो को देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। Subscribe to the channel. Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.